हमारे पास तीस मिल्किंग काउ है और हमारे पास थर्टी सिक्स बच्चे हैं, काफ हैं और हमारे पास एक एक सौ तीस बुल हैं, बैल हैं। अगर हम बछड़ों को कसाई घर में बेच देते हैं तो हमारे पास एक सौ तीस बैल कहाँ से आए? मोस्टली आप बाहर आउटसाइड में देखोगे दूध वाली गायों सब कमज़ोर होती है, उनकी हड्डियाँ दिखती है, बट आप, हमारा चैलेंज है, हमारी एक भी गाय का हड्डी नहीं दिखा सकते आप, आप पूरी। तो मैं तो उनसे ये रिक्वेस्ट करूंगा अभी भगवान उनको सद्बुद्धि दें, वो अपना बयान चेंज करें, रियलिटी आके देखें, फिर उसके बाद कुछ वो बोलें तो अच्छा रहेगा। तो बाकी हमारे को, हमारी तो सेवा चल ही रही है।
पूर्व केंद्रीय मंत्री और सांसद maneka gandhi का एक वीडियो सोशल मीडिया पे काफी तेजी से वायरल हो रहा है, जहां वह इस्कॉन के ऊपर यह आरोप लगाते हुए दिख रही हैं कि इस्कॉन जो है वो अपने गायों को, बछड़ों को कसाई के हाथों में दे देता है, वहां पे, अ, गायों की स्थिति अच्छी नहीं है, जिसको लेकर के हम इस्कॉन के ही एक गौशाला जो वृंदावन में है, जहां हम रियलिटी टेस्ट करने पहुंचे हैं और इस वक्त हम उन गौवंशजों के बीच में है। तो पहले मैं आपको तस्वीर दिखाना चाहूँगा। देखिए जहां मैं मौजूद हूँ, ये तमाम जो गायें हैं ये दुधारू गायें हैं और आप इनके स्वास्थ्य का अंदाजा लगा सकते हैं कि कितनी स्वस्थ ये गायें दिख रही है। और जिस तरह से उन्होंने ब-, अपने इस वीडियो में यह भी आरोप लगाया इस्कॉन के ऊपर कि उनके गौशाला में बछड़े नहीं थे जहां वो विजिट करने गई थी, तो हमारा यह भी ध्येय था कि हम जिस गौशाला में पहुंचे हैं इस्कॉन के रियलिटी टेस्ट करने के लिए, वहां पे भी हम देखें कि बछड़े हैं कि नहीं है। तो जहां हमने पाया कि तकरीबन जो है यहाँ पे तीस से ज्यादा जो है वो बछड़े हमको देखने को मिले। तो देखिए यहाँ पे मैं आपको दिखाना चाहूंगा कि ये जो इस्कॉन टेम्पल का जो इस्कॉन का जो गौशाला है, वेदांत गौशाला, यहाँ मैं मौजूद हूँ। हमारे साथ इस गौशाला के जो मैनेजर हैं वो यहाँ मौजूद हैं, अ, इनसे हम बात भी करेंगे। ये, ये जो है मैनेजर है यहाँ से वेदांत गौशाला के, और इनका नाम जो है वो पार्थ कृष्ण दास है। हम इनसे बात करेंगे। ये बताइए सबसे पहले तो आप यह कि maneka gandhi ने जो आपके गौशाला, इस्कॉन के गौशाला के ऊपर आरोप लगाया है कि आप गायों को कसाईयों के हाथ में देते हैं, कितनी सच्चाई है इसमें?
हरे कृष्णा।
ये बिल्कुल भी सच्चाई नहीं है। आपने खुद देखा होगा, हमारे पास जवान गायें भी हैं और उधर साइड में बुढ़ी गायें भी हैं। हमारे पास कम से कम साठ के लगभग बुढ़ी गायें हैं जिनकी उम्र पंद्रह साल से ऊपर हो चुकी है। गाय की उम्र बीस साल तक होती है, तो पंद्रह साल के बाद हम गायों के लिए एक अलग शेड बना रखे हैं जिनकी अच्छे से देखभाल की जा सके। अगर हमें कसाईयों को देना होता तो हम बूढ़ी गायों को क्यों रखते यहाँ पे। और दूसरा बात, उन्होंने आरोप लगाया था भी हमारे पास बछड़े नहीं है, भी दूध निकालते हैं बट बछड़े नहीं है। बट आपने देखा हमारे पास तीस मिल्किंग काउ है और हमारे पास थर्टी सिक्स बच्चे हैं, काफ हैं, और हमारे पास एक एक सौ तीस बुल हैं, बैल हैं। अगर हम बछड़ों को कसाई घर में बेच देते हैं तो हमारे पास एक सौ तीस बैल कहाँ से आए? ये भी उनको पूछ, मैं पूछना चाहता हूँ कहाँ से आए हमारे पास।
तो ये बताइए कि कहा जाता है कि maneka gandhi तो हमेशा से इस्कॉन के द्वारा ये जानकारी मिली कि maneka gandhi हमेशा से शुभचिंतक रही हैं इस्कॉन की, इस्कॉन की अच्छी बातें उन्होंने तारीफ की है। तो अब आखिर क्या हो गया कि maneka gandhi ने आपके जो गौ, गौ सेवा के ही निष्ठा पे सवाल खड़े कर दिए?
ये तो मैं नहीं कह सकता हूँ उन्होंने विजिट किया या नहीं किया, हो सकता है उनको किसी ने गलत इन्फॉर्मेशन दी हो। ये तो उनको, जैसे आप यहाँ पर आए हो, आप यहाँ पे देख रहे हो, कल को कोई आपको बोल सकता है इस्कॉन गौशाला वृंदावन में ये हो रहा है वो हो रहा है, बट कोई आके देखेगा जब भी पता सच्चाई पता चलेगा। तो हम उनसे रिक्वेस्ट करेंगे वो जाके वहाँ पे खुद देखें, जैसे हमारी गौशाला यहाँ पे आए तो उनको सच्चाई पता चलेगा। और हम कुछ इसके बारे में तो नहीं कह पाएंगे, हो सकता है उनको क्या किसने गलत इन्फॉर्मेशन दी है।
अच्छा, एक जानकारी यह भी मुझे दीजिए कि maneka gandhi ने आरोप लगाया है कि जिस इसके इस्कॉन के वो गौशाला में गई थी वहां बछड़े को उन्होंने नहीं पाया। आपके गौशाला, क्योंकि ये भी इस्कॉन का गौशाला है, वृंदावन इलाके में है, यहाँ बछड़ों की क्या स्थिति है?
हमारे पास तो आपने देखा ही, हमारे पास तो तीस बछड़े हैं, छोटे काफ हैं जो गाय का दूध पीते हैं, सब स्वस्थ हैं। आपने वीडियो में उसको कवर भी किया है और आप हमारी गायें भी देख रहे हो, दूध वाली गायें। मोस्टली आप बाहर आउटसाइड में देखोगे दूध वाली गायों सब कमज़ोर होती है, उनकी हड्डियां दिखती है। बट आप, हमारा चैलेंज है, हमारी एक भी गाय का हड्डी नहीं दिखा सकते आप। आप पूरा कवर कर लीजिए जितनी गायें हैं, बट एक भी गाय की हड्डी नहीं है, क्योंकि हम गायों का बहुत अच्छे से ध्यान रखते हैं। मिनरल मिक्सचर, कैल्शियम सब गायों को प्रोवाइड किया जाता है। आप कोई लड़का कोई जिम कर रहा है, अगर उसको प्रोटीन नहीं मिलेगा तो उसका जिम करेगा तो उसको सूख जाएगा बॉडी उसका। इसी तरह अगर गाय का हम दूध निकाल रहे हैं, उसको मिनरल मिक्सचर, कैल्शियम अगर नहीं देंगे तो गाय उसको बॉडी को मेंटेन नहीं कर पाती। इसलिए हम गायों को प्रॉपर फुल डाइट, दलिया, सब कुछ, ग्रीन ग्रास, ड्राई भूसा और मिनरल मिक्सचर, कैल्शियम, तो आप गायों के स्वास्थ्य देख सकते हो।
आप यहाँ कब से गौ सेवा में जुटे हुए हैं?
मेरे को पिछले मैं दस साल से यहाँ पे गौ सेवा कर रहा हूँ मैनेजर के रूप में।
दस सालों में क्या स्थिति यहाँ की रही गौ सेवा में आपकी?
हम स्थिति ये है भी जो कंटिन्यू चल रहा है, हम नस्ल सुधार पे काम कर रहे हैं, अच्छी ब्रीडिंग करवा रहे हैं हम, जैसे साहिवाल थारपारकर, ये साहिवाल नस्ल की गाय है और थार पारकर हम ब्रीडिंग सुधार पे भी काम कर रहे हैं, जो गौ संवर्धन बोलते हैं जिसको भी अच्छी ब्रीड आए हमारे पास, उस पर हमारा काम चल रहा है। हमारे पास अच्छे नंदी भी है और आगे काफ़ी बच्चियां भी है जो आगे हम।
अच्छा, तो मुझे ये बताइए कि जब आपने जो बताया यहाँ की जो तस्वीर मैं देख रहा हूँ कि यहाँ पे किस तरीके से आप लोग गौ की सेवा कर रहे हैं, गौ वंशजों की सेवा कर रहे हैं, maneka gandhi जब इस तरह से आप लोगों के गौ सेवा के निष्ठा पे सवाल खड़े करती हैं, जिस आप लोग जो सेवा कर रहे हैं गौ के, उस सेवा पे वो जब वो प्रश्न चिन्ह लगाती हैं और आपके मंशा को कुछ और तरीके से वो बताती हैं, तो इन बातों को सुन करके क्या अफसोस होता है आपको, क्या क्या महसूस करते हैं आप?
देखिए, हमें बहुत दुख हुआ है क्योंकि maneka gandhi जी शुभचिंतक रही है इस्कॉन की शुरू से, तो अब वो ये आरोप लगा रही है तो हमें बहुत दुख हुआ। बट मैं उनसे विनती करूंगा भी वो खुद आएं, रियलिटी खुद चेक करें, तभी उनको पता चलेगा। अब किसी की सुनी सुनाई बात पे तो हम नहीं बोल सकते कुछ। अब आप खुद यहाँ पे आए, आप देख रहे हैं हमारी गायों को, तो उनसे मैं यही विनती करूंगा भी वो खुद आएं, चेक करें, तो उनको पता चलेगा रियलिटी क्या है।
आप मुझे ये बताइए कि यहाँ की गाय इतनी शांत है कि मैं आपके साथ रिपोर्टिंग कर रहा हूँ गायों के बीच में खड़े होकर के, लेकिन ये मतलब डर का, दहशत का माहौल नहीं, तो ये किस तरीके से आप लोगों ने मेंटेन किया कि इतनी बड़ी संख्या है गायों की, उनके बीच में हम आप खड़े होकर इतनी शांति से रिपोर्टिंग कर रहे हैं?
देखिए, अगर आप गायों को प्रेम करोगे तो गायें आपसे प्रेम करेगी। जैसे गाय को अगर हम पिटाई करते हैं, मारते हैं, तो गायें गुस्सैल हो जाती है, फिर उसको हर आदमी से डर लगता है। बट हमारे यहाँ पर हम किसी भी ग्वाले को गायों को टच भी नहीं करने देते, मतलब मारने नहीं देते हैं किसी को, कोई छड़ी भी नहीं ले सकता हाथ में। तो और साथ में क्या होता है, हमारे जो भी यहाँ पे विजिटर आता है गौशाला में, तो वो गायों को लड्डू खिलाता है। हम लड्डू बना के रखते हैं गायों के स्पेशल, गुड़ के, चोकर के, तो गायें बहुत प्यार से खाती है। तो गायें क्या होती है, लड्डू खा खा के इसको इतना अच्छा लगता है, इसको हर आदमी से प्रेम हो गया, इसको ये लगता है भी यही आदमी मेरे को लड्डू खिलाने आ रहा है।
अच्छा, एक मुझे ये बताइए कि देखिए आप लोगों ने जिस तरीके से आपकी सेवा भक्ति भाव मुझे दिख रही है कि गायों में भी आप किस तरीके से एक आस्थावान होकर के आप इनकी सेवा में जुटे रहते हैं। अब आप मुझे ये बताइए कि जिस तरीके, क्योंकि maneka gandhi भी लगातार जो है वो पशुओं का जो अधिकार है उनके हक की बात वो लगातार करती रही हैं, कहीं भी पशु के ऊपर हिंसा या क्रूरता होती है तो maneka gandhi खुल करके उनके खिलाफ आवाज उठाती हैं। maneka gandhi लगातार जो है वो हितैषी रही हैं पशुओं के। तो अब maneka gandhi को आप क्या कहना चाहेंगे, पहला सवाल। और दूसरा सवाल ये कि अब आगे से maneka gandhi के इस बयान के बावजूद भी आप किस तरीके से अपना भक्ति भाव जो गाय में आपके लगी हुई है उसको बनाए रखेंगे?
देखिए, वो कुछ बोल रहे हैं उसका तो मेरे को अफसोस हुआ है, बट हमारी जो सेवा वो तो चल ही रही है। अब कोई कुछ बोल रहा है तो उसमें हम सेवा तो नहीं रोक सकते अपनी। तो मैं तो उनसे ये रिक्वेस्ट करूंगा अभी भगवान उनको सद्बुद्धि दें, वो अपना बयान चेंज करें, रियलिटी आके देखें, फिर उसके बाद कुछ वो बोलें तो अच्छा रहेगा। तो बाकी हमारे हमारी तो सेवा चल ही रही है, उसमें तो कोई प्रॉब्लम नहीं है।
सेवा की निष्ठा और ज्यादा बढ़ जाएगी,
हाँ, सेवा की निष्ठा तो बढ़ ही रही है पर, दिन प्रतिदिन, और भगवान करे और बढ़ती रहे।
इस तरीके से बढ़ती रहे। तो देखिए, जिस, मैं जिस गौशाला में मौजूद हूँ, ये गौशाला इस्कॉन का गौशाला है, वेदांत इस गौशाले का नाम है और यहाँ पे सैकड़ों की संख्या में गौ वंशज मौजूद हैं। उनके बीच में खड़े होकर के मैं आपको दिखा रहा हूँ, अलग-अलग तस्वीरें दिखा रहा हूँ। और यहाँ मैं रियलिटी टेस्ट करने पहुंचा था। maneka gandhi ने जो बयान दिया है, जो उनका बयान वायरल हो रहा है, उसकी टेस्टिंग के लिए मैं इस्कॉन के जो वृंदावन स्थित जो गौशाला है वहां मैं पहुंचा। इसकी हमने रियलिटी टेस्ट की, जहां हमने पाया कि जो गाय है वो यहाँ पे पूरी तरीके से स्वस्थ हैं, दुधारू हैं, इनके जो बछड़े हैं वो बछड़े भी यहाँ मौजूद हैं और यहाँ साफ सफाई की भी पूरी व्यवस्था है कि जैसा हमने यहाँ पे अलग-अलग तस्वीरों को दिखाया है। और साफ तौर पर जो यहाँ के जो मैनेजर, उनका यह कहना है कि उन्होंने भले ही इनके निष्ठा पे सवाल उठाया हो, भले ही उन्होंने इस्कॉन के गौ सेवा के निष्ठा पे बड़ा प्रश्न चिन्ह लगाया हो, लेकिन इनकी निष्ठा कम नहीं होगी। हाँ, इनको maneka gandhi से इतनी शिकायत जरूर है कि इनकी निष्ठा को लेकर के जिन्होंने सवाल खड़े किए हैं, ये maneka gandhi को अपना पूर्व का हितैषी बताते हैं, लेकिन अब इन्हें अफसोस है कि maneka gandhi इनका कहीं ना कहीं वो आलोचना कर रही हैं और इनके निष्ठा पे सवाल उठा रही हैं। वीडियो धीरज पांडे के साथ प्रेरित कुमार, टाइम्स नाउ नवभारत, वृंदावन।